इस समय हर अखबार और टीवी चैनल के साथ ही सोशल मीडिया पर अयोध्या रेप कांड की खूब चर्चा हो रही है और चर्चा हो रही है रेप कांड के मुख्य आरोपी सपा नेता मोईद खान की भी। मोईद खान जो आज की तारीख में जेल चला गया है, उसके घर पर बुलडोजर चला दिया गया है। अब इसके साथ ही मोईद खान की जो नामी बेनामी प्रॉपर्टी है, उसकी भी योगी सरकार ने जांच शुरू कर दी है। सवाल यह उठ रहा है कि मदरसे से दूसरी क्लास तक पढ़ा मोईद खान आखिर 15 सालों के भीतर 50 करोड़ से ज्यादा की प्रॉपर्टी का मालिक कैसे बन पाया। मोईद खान की जो जिला प्रशासन है अयोध्या, उसने एक करोड़ की जमीन को चिन्हित किया है। ये प्रशासन का कहना है कि जो बेकरी है वो तालाब पर कब्जा करके तीन हजार स्क्वायर फीट में बनी थी, जिसको तोड़ा गया है। 48 घंटे के भीतर बहुत सारे लोग मोईद खान के शिकायत लेकर एडमिनिस्ट्रेशन के पास पहुंच रहे हैं। आपको यह भी बता दें कि मोईद खान 2012 में भदरसा दंगे का भी आरोपी रह चुका है। एक समय में कांग्रेस के लिए चुनाव कैंपेन करने वाला मोईद खान 2012 से समाजवादी पार्टी का नगर अध्यक्ष है। 2012 के बाद से उसका पॉलिटिकल रसूख और आर्थिक साम्राज्य बढ़ता गया है। उसका घर भदरसा की तंग गलियों में है। महिलाएं कहती हैं कि मोइन खान निर्दोष है। पैंसठ सत्तर साल के इस बुजुर्ग को कुछ लोगों ने फंसा दिया है। मीडिया उसके खिलाफ चला रहा है, मीडिया सच्चाई नहीं बता रहा है, ऐसा वहां की महिलाओं का कहना है। और कुछ महिलाएं यह भी कहती हैं कि यह एक राजनीतिक षड्यंत्र है। हालांकि जो असलम नाम का एक व्यक्ति होता है, उसने मीडिया वालों से बातचीत में कहता है कि मोईद खान ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं है, मदरसे में दो साल तक ही गया था, इसके बाद पढ़ाई छोड़कर कारोबार में लग गया। कई कारोबार मोईद ने किए मगर कुछ चले नहीं, फिर जमीनों का काम करने लगा, उसी में मोईद खान ने पैसा बनाया। उसके बाद वह नेता बन गया। असलम मीडिया वालों से यह भी कहते हैं कि अभी कुछ दिन पहले पता चला कि उसने एक लड़की के साथ गलत काम किया है।
छह साल पहले मोईद खान ने बेकरी शुरू की। बेकरी के फैक्ट्री के कुछ ही दूरी पर एक और दुकान है जिसमें मोईद खान बेकरी का सामान बेचता है। मोईद के चार बेटे हैं। बड़े बेटे का नाम जाहिर, नदीम, नफीस और सबसे छोटा बेटा जावेद है। दो बेटियां भी उसकी हैं। दो बेटे मोईद के साथ मिलकर व्यापार करते हैं, जबकि बाकी बेटे जो है सेल्समैन का काम करते हैं। उसका एक बेटा जो सबसे छोटा है वो पढ़ाई करता है। मोईद खान के बारे में कहा जाता है कि वो समाजवादी पार्टी के सांसद अवधेश प्रसाद का काफी करीबी है। कहा जाता है कि पढ़ाई छोड़ने के बाद करीब 18 साल के बाद मोईद लोकल नेतागिरी करने लगा। प्रॉपर्टी का काम करते हुए वो कांग्रेस दफ्तर में बैठने लगा था। लोग उसे कार्यकर्ता समझते थे। वह कई नेताओं की सभाओं में जाता था और चुनाव के वक्त कांग्रेस के लिए वोट मांगा करता था। मोईद खान उसके बाद समाजवादी पार्टी में शामिल हो जाता है। 2012 में मोईद खान को भदरसा के नगर अध्यक्ष की कुर्सी दी जाती है। मुस्लिम कम्युनिटी पर मोईद खान की अच्छी पकड़ है, इसी वजह से अवधेश प्रसाद का वो करीबी है। अवधेश प्रसाद के चुनाव कैंपेन में भी मोईद खान उनके साथ रहा है। मोईद खान पर 2012 में भदरसा में दंगा भड़काने का भी आरोप है। हालांकि ये जो दंगा हुआ था उसमें नगर पंचायत चेयरमैन मोहम्मद अहमद पर दंगा भड़काने का आरोप लगा था और यही मुख्य आरोपी बनाया गया था। उन पर मिट्टी का तेल बंटवाकर दंगे को भड़काने का आरोप लगा था। वर्तमान समय में चेयरमैन मोहम्मद अहमद का पुत्र मोहम्मद राशिद है। इस केस में भी मोईद खान आरोपी रहा है। मोईद खान को समाजवादी पार्टी की सरकार में अच्छी खासी वक़्त थी और इसी वजह से ये जो केस था वो रफा दफा हो गया है। कहा जाता है कि मोईद खान जमीन पर कब्जा करता है और उन्हें बेच देता है। जो बेकरी जिस पर चल रही है वो तालाब की जमीन पर बनी है।
बुलडोजर मोईद की मुख्य बाजार वाली बिल्डिंग पर पहुंची थी। हालांकि वो बिल्डिंग तोड़ी नहीं जा सकी क्योंकि इसी बिल्डिंग में पीएनबी बैंक चल रहा था। प्रशासन ने बैंक को खाली करने का नोटिस दिया है ताकि उस पर बुलडोजर चलाया जा सके। हालांकि बिल्डिंग में चल रही जो बेकरी है उसको सील कर दिया गया है। अयोध्या गैंग रेप केस में योगी सरकार फुल एक्शन में है। बच्ची की मां से सीएम योगी खुद 24 घंटे के भीतर मुलाकात कर चुके हैं। बीजेपी के कई नेता और मंत्री जो बच्ची है उससे जाकर के मुलाकात कर चुके हैं और बच्ची को सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से और अच्छे इलाज के लिए अयोध्या से लखनऊ शिफ्ट कर दिया गया है।